एलो एबरिवन वेल्कम टू लाइब्रेरी एकेडमी इस वीडियो में हम्रों डिस्कस करने जा रहा है नेशनल इंस्टूट अफ टेक्नलोजी रायपुर में लाइब्रेरियंट ट्रेनिंग के लिए लाइब्रेजी ट्रेनिंग के लिए रिकुर्मेंट का नॉटिफिकेशन इन्होंने जारू किया है और जो नंबर पोस्ट है वह फाइफ है और क्वालिफिकेशन आपको एमलीस मांगा गया है आप इनके ओफिशल वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं विजिट करके वेबसाइट है एन इटी डबल डॉट डॉट एसी डॉट इन यानिकी नेशनल इनके ओफिशल वेबसाइट आजाएगा वहां पर चेक कर सकते हैं और इसके बाद क्येसे अपलाई करना है क्या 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 करना है इसको नोटिफिकेशन में चलते हैं उससे पहले अगर आपने डाउनलोड नहीं किया दिस्क्रिशन बॉक्स में यह वीडियो के आपको खेस करना पड़ेगा तो आपको सब्जेक्ट के बारे में जरूर नौलेज होना चाहिए तो आप बहुत इजी होता है मतलब की ऐसा बहुत टॉफ नहीं है तो अगर आप पूरा मतलब की नौलेज भीन करना चाहते हैं सब्जेक्ट पे तो आपको लाइब्रेरी एक महरास्च वहां पे आपको इंटर्व्यूफ करना परेगा वहां पर टावां पर ग्रेन के लिए कर सकते हैं और आपकी च्वाईस है जहां आप जाना कम है उसके पेक्षा महाँ पे 20 है यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे देखिए इसके नुटिपिकेशन पर हम लोग चलते हैं और नुटिपिकेशन आपको साथ बारे करेंगे क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है मास्टर डिग्री इन लाइब्रेडी इन इंफर्मेशन साइन्स फर्स डिविजन आपका होना चाहिए उसके बाद बोला गया कंडिएट विद नौलेज आप कंप्यूटर और आटोमेशन सौट्वेर विल प्रिफर्ड यानि एज आपका मैक्सिमम् 30 एयर होना चाहिए और आप अप्लाई कर सकते हैं 23 दिसंबर 2021 से पहले यानि आज अगर 12 दिसंबर है sorry 10 दिसंबर है तो आपको 23 दिसंबर तक आप अप्लाई किजिएगा इनके वेबसाइट पर विजिट करके nitr.ac.in पर यहीं बात इन्होंने लिखा है फिर से ब्लॉक करके और यहां के रूप में यह आपको 22,000 रूपिया प्रवाइड करेंगे पर मंत लेकिन यहीं पर हम लोग सीवा जी इंपर्सिटी कोलापुर की बात करें तो वहां पर आपको 400 पर डे भी लेगा तो उसके अपक्छा यह जादे बेटर अपरच अपलाई कर देना है शॉट लिखेट जो होंगे वह 27 दिसमबर तक सॉट लिखेट हो जाएंगे और आपका डेट ऑफ रीटेन एक्जाम लेशन फोर्ट जन्वरी को होगा और डेट ऑफ इंटर्व्यू जो होगा ओफ फोर्ट जन्वरी को होगा यानि कि डेट अप रीटे रायपूर में एक्जाम होंगे उसके बात बात करते हैं हम लोग टर्म एंड कंडिशन की तो इन्होंने बोला है कि अप्लिकेशन और देन दफिस्क्राइब फर्मेट और इनकम्प्लीट अप्लिकेशन आर लाइबल टू कि रिजक्टेड जो भी प्रिस्क्राइब सब्सक्राइब यानि कि आपको नाइट में भी वर्किंग करना होगा लाइबरी देखिए सेंटर लाइबरी जो होता है वह आठ वेड़ार तक खुलता है तो वहां का तो वहां का जो टॉर्मन कंडिशन है उसको आपको फुल्फिल करना पड़ेगा दूसरा है ट्रेनिंग ये विल बी पेड़ पर कंडिड़ेट अटेंग रीटर टेस्ट यान इंटर्विव यानि आपको कोई भी पैसे नहीं मिलने वाले हैं उसके बाद इन्होंने बोला है कंडिड़ेट फुल्फिल दा एबब रिकुर्मेंट में सेंड दियर अप्लिकेशन इन्दा प्रिस्क् कोई एब अपुल्ब करेंगे गारोड़ां है और फुर्मेंट में । सब्सुन हमाते दियाएत्पकेशन इन्दा इक्ट होगा श्रफिल प्रिंतार के पता पैंगी एडवर कूंग मेंघिएगाcs घरेर इंस सब्सक्राइगां है में ये मारक्न कें विक्तेफिल और इसलम क सब्सक्राइब को बता दिया जाए और चार जनुवरी को आपको वहां पर पहुंचना होगा अगर आपका सेलेक्शन होता है रीटेन टेस्ट और इंटर्व्यू के लिए रीटेन टेस्ट निकलता है तो फिर इंटर्व्यू से पास करना होगा आपको 22,000 रूपिया पर मन्त दिये जाएंगे वन एयर का आपको एक्स्प्रियेंस का भी मतलब हो जाएगा आपको फायदा रहेगा थेंक्यो पर वाइद के साथ देखिए अगर आप करना चाहते हैं तो मैंने आपको बताया कि आपको को से जोएन करना चाहिए आप अपने से पढ़ सकते हैं बहुत सार अपने प्रेंड करेंगे और आपको उतना फी देना आगा वन एर का कोर्स वैलेडिटी रहेगा और आप अपने फ्रेंड को भी जोइन करा सकते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्सन यहीं है कि अगर आप अपने से पढ़ नहीं पाते हैं देखिए बहुत लोग होते हैं अपने से या कुछ ऐसे होते हैं पढ़नेंगे पर चला जाता है तो इसलिए कोई समस्ता से जूर जाते हैं तो आपका देड़े देड़े कंपलीट हो जाता है देखिए अगर बहुत सारे बचे इस दो वेकेंसी जो आई है चुकोला पूरवाली और ये ट्रेनिंग के जो 25 आपको पूरे मैं बार बर बोलता हम कि पहले से थोड़े थोड़े पड़ी अगर आप इस फिल्ड में इंट्रेस्टेड है तो फिल्ड को छोड़ दीजिए तो तो क्या है यहां पर आगर आपको पहले सब गोचसे सोते हैं कि वेकेंसी आएगा तो तैयारी करेंगे तो आपको वेकेंसी आकर चला जाएगा आपका तयारी कमप्लेट नहीं होगा इसलिए आप अब हुआ अपका पर सर्फ कर दिटे कोई नहीं जानता है जैसे यह आपक सी तो फिर आगे की रास्ता स्मूथ हो जाएगी तो मैं यहीं आपको बताता हूं कि आप पुरुक्षह जारी स्कलिभी किए कभी भी अगर फिल्ड से हैं तो एक अगीले घर करना पीजाएगा अछिजिया उधिकémentर पर जाएगा इस कुछ आपको पता है इंवर्सिटी में फाइव वेकंसी देशनों को मिली है और भी उतर परदेस में बहुत जगा वेकंसी आने वाली है जिरे आपने देखा हुआ राइस्थार भी वेकंसी आई है जो कि दिसंबर तक फॉर्म हो जाएगा तो इसी तरह आपको वेकंसी आ रहेगा मतलब कि नहीं रहेगा तो आप पीछे रहा जाएंगे इस वजह से आप फिल्प्रेशन पहले से कीजिएगा थैंक्यो प्रवाची मिलता है नेक लेक्चर में नए चौप के